आज बहुत ही एक एत्यासिक दिन है, कोई साधान दिन नहीं है, जैसा ये कहा जा सकता है कि आजाद भारत में एक परिवर्तन का दिन है और वो हम सभाग्या है कि उसको हरियना से शुरू कर रहे हैं। व्यवस्था परिवर्तन की जो बात हमने वर्षों पहले कही थी, जिसके लिए लगातार भेनत की और उसका परिणाम कम निकलेगा, उस समय मेरे से भी पूछा जाता था तो तो दो दानी पाता था। लेकिन आज कम से कम मैं कह सकता हूं कि वह व्यवस्था परिवर्तनिया ने अंगरेजों के समय हर कोई अपने अधिकार को मांगता था। हमको यह चाहिए, यह चाहिए। हमको मिलता नहीं है। देश आजाद हुआ दुरुभा के पुर्ण सिती ये रही कि उस समय भी वस्ता बदली नहीं और इन सरकारों से जो अपनी सरकारे जिनकों कहते हैं वहाँ भी ये जो मांगने की पता अधिकार मांगने की पता ये लागातार बनी रही और अभी तक बनी हुई है किया हम आजाद हो गए? अगर आजाद हो गए तो हमको अपने अधिकार, अपने हक अपनी चीजे मांगनी क्योंपरए? अपने मिलने चाहिए और जब अपने मिलने का कोई सिस्थम जब तक नहीं बनेगा तब तक हम यह कहेंगे हमारी वो आजाद यह भी मिले नहीं हमने इस पर विचार किया कि जिसका जो हक है उसको मिले उसके घर जाके मिले उसके लिए नई व्यवस्था शुरू की परिवार पहचान था एक यूनिक व्यवस्था देश में तो कहीं है भी नहीं, दुनिया में भी कहीं नहीं अभी तक आधार नाम से हमने सिटिजन की एक पहचान बनाई और उसका लाव जितना भी एक सिमित मात्रा में हमको हो रहा है, लाबदा एक हुआ है वो भी, लेकिन अपनी समझे की व्यवस्था, वो एक आंगी व्यवस्था सिटिजन की अकेले की व्यवस्था नहीं है, यह व्यवस्था परिवार की व्यवस्था है, और बहुत योजना है, वो हमेरी परिवार से जुड़ी होई है, चाहे हो बीपिल के काड की व्यवस्था हो, चाहे आज हमने आयोश्मान भारत की व्यवस्था में परिवार को एक की विवस्ता बनी इस परिवार परिवार पत्र की विवस्ता के माध्यम से एक परिवार की समाजिक सती आर्फिक सती अन्य समसितियां परिवार का साइज उसकी आवशक्ता हैं और आवशक्ताओं के साथ-साथ परिवार की कोई विशेश क्षमता ऐसी भी जानकारिया मिलेंग है लेकर आज हम उस कावत को बदल रहे हैं कि आज सरकारी कुवां हर गरीब प्यासे के पास जाएगा उसके घर जाकर कि उसकी आउशक तरक पुर्दी करेगा